नौ क्वेश्चन ये कर रहा है केले के मूल्य में 20 परसेंट की कमी होने पर ग्राहक जो है अस्सी रुपये में छः केले अधिक खरीद सकता है। केले के प्रति दर्जन में हुई कमी आपको ज्ञात करनी है। हम केले के जो प्राइस है प्राइस है, उसको हमने मान लेते हैं एक रुपये और बीस परसेंट की कमी का मतलब क्या होगा? फोर एक्स बटा में पाँच, फाइव एक्स, ठीक है? फोर एक्स बटा में फाइव एक्स यानी कि एक्स माइनस एक्स इसको ऐसे आप कर सकते हैं एक्स माइनस बीस एक्स बटा में सौ। तो बीस एक्स क्या होता है वन बाई फाइव और five x minus x equal to क्या होता है फोर एक्स बटा में फाइव। ये चीज़ आप यहाँ से समझ लीजिएगा। फोर एक्स बटा में फाइव फाइव बीस परसेंट की कमी का मतलब हो गया। अब कंडीशन ये हमारा कर रहा है, पहला का कंडीशन कि अस्सी रुपये में क्या कर रहा है, वो एक केले खरीद रहा है। अस्सी रुपये में एक केले खरीद रहा है। अब पूरे बनाने का प्राइस हमने एक्स बनाया तो यहाँ से क्या निकल के आ जाएगा हमारा अस्सी बटा में ए इक्वल्स टू एक्स। और यहाँ से हमारी इक्वेशन क्या निकल के आ जाएगी कि ए इक्वल्स टू अस्सी बटा में एक्स, इक्वेशन वन निकल के आ गया। सेकंड केस भी यही होगा, अस्सी रुपये में क्या कर रहा है, अब बीस परसेंट की कमी होने के बाद क्या कर रहा है कि छः, यानी जो पहले एक केला मिलता था अब कितना हो गया, अब ए प्लस छः केला मिल रहा है। और ए प्लस छः केला कितने कमी पर हो रहा है, फोर एक्स बटा में फाइव कमी किससे हो रहा है, तो अस्सी बटा में A plus six equals to four x बटा में फाइव एक्स। अब यहाँ से आठ पाँच चालीस हो जाएगा, ये चार सौ हो जाएगा, और ये फोर एक्स फोर ए प्लस कितना हो जाएगा, चौबीस एक्स हो जाएगा। तो यहाँ से जो हमारा इक्वेशन निकल के आ जाएगा ये आपका आ जाएगा चार सौ माइनस चौबीस x equals to four x A. उसके बाद हो जाएगा ए इक्वल्स टू क्या निकल के आ जाएगा, A four hundred minus twenty four x upon में फोर। ये हमारा इक्वेशन वन दो आ गया। अब इसको क्या करेंगे, दोनों को हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। इक्वेशन वन और इक्वेशन दो को हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे। तो ये निकल के आ जाएगा कितना आपका, इक्वेट कराएंगे तो four hundred minus twenty four x upon में फोर एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा अस्सी अपॉन में एक्स। यहाँ पर जो निकल के आया है अस्सी अपॉन में एक्स, एक्स ले एक्स क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ से आप देख सकते हैं चार सौ माइनस चौबीस एक्स इक्वल्स टू तीन सौ बीस हो जाएगा, और तीन सौ बीस, चार सौ में से तीन सौ बीस माइनस होगा तो कित, कितना हो जाएगा आपका अस्सी, तो यानी कि चौबीस एक्स इक्वल्स टू अस्सी और एक्स इक्वल्स टू क्या हो जाएगा अस्सी बटा में चौबीस। एक्स इक्वल्स टू क्या आ जाएगा आपका अस्सी बटा में चौबीस। और एक्स हमने किसको माना है, फोर एक्स और फाइव एक्स की वैल्यू एक्स मानी है, तो ये हो जाएगा आपका फोर बटा में फाइव। और बारह दर्जन यानी कि एक दर्जन में ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। बारह दूनी का चौबीस और दो दूनी का चार, दो दूनी का चार, ये होता है सोलह पाँचे अस्सी होता है, सोलह पाँचे अस्सी होता है। तो यानी कि हमारा वैल्यू कितना आ गया, सोलह दूनी का बत्तीस। तो प्रति दर्जन केले में बत्तीस रुपये की कमी हुई। कितने रुपए की? बत्तीस रुपए की कमी हुई। सो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। बिल्कुल ही बेसिक तरीके से हमने इसको बनाया ताकि आप कभी भी इस क्वेश्चन को ना भूलें। हमेशा एक नया क्वेश्चन इससे आता ही आता है। आप बहुत सारे स्टेप को स्किप कर सकते हैं। अस्सी बटा एक्स कर सकते हैं, इसका आप मालूम है फोर एक्स अपॉन में फाइव होता है तो अस्सी बटा में A plus six equals to four x बटा में फाइव फाइव कर सकते हैं। बिल्कुल आप इस तरीके को याद रखें ताकि कभी भी आपको ट्रिक की ज़रूरत ना पड़े इस क्वेश्चन में।